जय हिंद, मैं Amit Arya PCS maker यूट्यूब channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज लेकर आया हूं edu teria का बिहार परिवहन विभाग जो है इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर के बारे में जो सेट लाए हैं वॉल्यूम वन, वो आज डिस्कशन करेंगे। तो बिहार दरोगा और ईएसआई दोनों के लिए ये सेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और रेगुलर वीडियो आपको वॉल्यूम वन जो है पंद्रह दिन में आपको कंप्लीट करा दिया जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, आप इसको आंकलन करते हुए आप इसका राइट आंसर जरूर दीजिएगा, ठीक है। यदि नहीं तो आप कॉपी पेन लेकर बैठिए और इसका आंसर मैं कुछ समय दूंगा, उस समय के बीच में आप अपना लिख लीजिएगा और आप मिलाते जाइएगा कितना आपका सही आंसर होता है, ठीक है ना। तो चलिए टेस्ट स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके सामने। पहला क्वेश्चन है कि भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर एक्ट जो है महारानी एलिजाबेथ द्वारा कब दिया गया था? राइट आंसर है बी, ठीक है ना, ग्यारह दिसंबर उन्नीस सोलह सौ को। क्या हुआ था कि ग्यारह दिसंबर सोलह सौ को महारानी एलिजाबेथ द्वारा भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर प्रदान किया। उसके बाद क्या हुआ कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना जो है आपको पता होगा कि सोलह सौ ईस्वी में हुई, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में आगमन जो है ना वो सोलह सौ आठ ईस्वी में हुआ है। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रारंभ से ही अग्र राष्ट्रवादियों का भी वर्ग था, तो बताइए निम्न में से कौन सा शामिल वैसे व्यक्ति नहीं थे? तो राइट आंसर आपका सी होगा, यानी गोविंद रानाडे। क्या हुआ था कि महादेव गोविंद रानाडे इसमें शामिल नहीं थे क्योंकि वे उग्र राष्ट्रवादी के वर्ग से अलग थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, उन्नीस सौ सोलह में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता हुआ, उसके कौन से परिणाम बाद घातक सिद्ध हुए? राइट आंसर है आपका सी, कांग्रेस द्वारा मुसलमानों के प्रति संतुष्टि कर, करण की नीति का आरंभ, ठीक है ना। तो हुआ था क्या कि दोनों ही कांग्रेस, जैसे दोनों ही कांग्रेस और मुस्लिम लीग के समझौते के बाद संतुष्टिकरण की नीति आरंभ हो गई। उसके बाद क्या हुआ कि बाद में असहयोग आंदोलन में हिंदू मुस्लिम एकता का प्रदर्शित करते हुए आगे बढ़े, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत सत्याग्रह किस गवर्नर जनरल के काल हुआ था? राइट आंसर आपका सी होगा, लॉर्ड लिनथियो। क्या है आपका? लॉर्ड लिनलिथगो, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। क्या हुआ था कि जैसे लॉर्ड लिनलिथगो के शासनकाल में व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत हुई, इसके प्रथम सत्याग्रही आचार्य विनोबा भावे थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्थाओं में से सबसे पहली प्रमुख संस्था कौन थी?
राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, यानी कि ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन। कहने का मतलब कि ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन कांग्रेस के पूर्व संस्थाओं में सर्वप्रथम संस्था मानी जाती है। अन्य संस्थाएं इंडियन एसोसिएशन, ब्रिटिश एसोसिएशन आदि भी इसको माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने सिक्स नंबर, पूना समझौता किन दो पक्षों के बीच हुआ? C is the right answer, यानी कि दलित वर्ग और हिंदुओं नेता को नेताओं के बीच हुआ। तो दलित वर्ग और हिंदुओं नेताओं के बीच पूना समझौता 1932 में संपन्न हुआ। यह समझौता महात्मा गांधी और अंबेडकर के बीच संपन्न हुआ था, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Dada Bhai Naoroji British House of Commons के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय थे। उन्होंने किस पार्टी के टिकट पर चुनाव जीता था? सात का आंसर बताइएगा। D is the right answer, Liberal Party, ठीक है। क्या हुआ था कि दादा भाई नौरोजी उन्नीस अठारह सौ बिरानवे में लिबरल पार्टी के टिकट पर ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमर्स के लिए निर्वाचित हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन एट नंबर देखेंगे, ब्रिटिश संसद ने भारत स्वतंत्रता कानून उन्नीस सौ सैंतालीस पारित किया था, कब किया था? A is the right answer, जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। क्या कि जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश संसद में भारत स्वतंत्रता कानून उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित किया गया, लेकिन बाद में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की आज़ादी की भी घोषणा कर दी गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की मांग आधिकारिक तौर पर कब किया था? C is the right answer, March 1940 में लागू कर दिया। क्या हुआ था? तो मार्च 1940 को मुस्लिम लीग ने विवत, विधिवत और आधिकारिक तौर पर पाकिस्तान की मांग रखी। 14 अगस्त 1947 का पाकिस्तान अलग राष्ट्र बन गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में थियोसोफिकल मत का किसने प्रारंभ किया था? D is the right answer, यानी कि भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना जो है और उसका मत प्रचारक मैडम ब्लावस्किस्की और कर्नल ऑलकाउट के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, एक कस्बे की जन-, जनसंख्या पहली वर्ष पाँच प्रतिशत घटी, दूसरे वर्ष आठ प्रतिशत की वृद्धि हुई और तीसरे वर्ष, वर्ष क्या हुआ कि दस प्रतिशत की क्या हुआ, घट गया। तो करा तीन साल में आप बताइए, तो आपको पता होगा कि टोटल आपका इतना दिया हुआ है, दिया हुआ है ना, यानी कि पाँच पहले वृद्धि हुआ कितना, पाँच प्रतिशत की कमी हुआ तो नाइन्टी फाइव बाई हंड्रेड। फिर आपका क्या हो जाएगा, उसके बाद वृद्धि हो गया आठ परसेंट तो एक सौ आठ बाई हंड्रेड। फिर उसका जगह नहीं है तो देखिए उसके बाद फिर कितना, तीसरा बार में दस घट गया तो नब्बे बटा सौ। तो ये एक, तो ये एक जीरो से आपको ये एक जीरो कट गया, ये जीरो एक दो तीन चार पाँच, तो इस पाँच से पाँच शून्य कट गया, तो आपका बचा five ninety five one hundred eight, उसके बाद आपका नाइन। इस सबको मल्टीप्लाई कीजिएगा ना तो आपको टोटल देखिए लगभग आपको ये C is the right answer, आपका सी जो होगा आंसर होगा। ठीक है, इसको सॉल्व करके आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने,
बस सिंपल सा है, आप बनाना है कि बनाइए, सिंपल सा मैं बताऊँगा, आप बना के भेजो, जरूर भेजो, जरूर भेजो। आप बना के भेजते हो तो अच्छा लगता है, बस आप किसके भेजते हो आराम से बना सकते हो, नॉट बना के करना नहीं तो बढ़िया से हम लोग सही बनाते हो या नहीं बनाते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो क्या हो गया, ये हमारा क्लियर हो गया। तो हमारा ये जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस था, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस था, वो क्लियर हो गया। अब तो हम लोग पढ़ेंगे ना, अब क्या पढ़ेंगे, पास्ट परफेक्ट टेंस पढ़ेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, क्या पढ़ने वाले हैं, तो पास्ट परफेक्ट टेंस पढ़ने वाले हैं। थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। पास्ट परफेक्ट टेंस क्या करेंगे, कि पास्ट परफेक्ट टेंस में कुछ नहीं करना, बस सिंपल सा वही है, प्रेजेंट में हैज़ के साथ बी का यूज करना है, उसके बाद पास्ट में करेंगे क्या, पास्ट परफेक्ट टेंस में हैज़ के साथ बी का यूज करेंगे। आया समझ में? और थोड़ा सा लेकिन मैं आपको पेयर पेयर लेके पढ़ाता हूँ, पेयर यानी कि मैथ में थोड़ा पेयर करके इसी से पढ़ाता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा डिफरेंट होता है, प्रेजेंट में हैज़ और पास्ट में हैड, तो प्रेजेंट में is are तो पास्ट में वाज है, बस थोड़ा सा अंतर रहता है, बस उसी को लेकर पढ़ाता हूँ। ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, तो यहाँ पे पास्ट आपका क्या है हमारा पास्ट परफेक्ट टेंस लिखा हुआ है कि सेल्फ के पैसिव वॉइस में हैड बीन, क्या बताया मैंने, हैड किसमें यूज हो जाएगा, हैज have had में यूज हो जाएगा। और हैड बीन के साथ क्या करेंगे, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म का यूज होता है, मतलब क्या कि हैड बीन का यूज होगा। ऐसा नहीं है कि प्रेजेंट में प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का तो हैज have होता है, लेकिन पास्ट में हैज have दोनों में यूज होता है, तो हैज have had been होता है। ठीक है, तो हैज या हैव का we to had use होता है, ध्यान रखिएगा। तो हैड बीन होगा, ऐसा नहीं कि सर इसमें तो दो होता है, इसमें एक ही होता है, इसमें हैड बीन होगा। लेकिन ऐसा मत किया कि हैज बीन और हैड बीन कर दीजिएगा तो फिर प्रेजेंट परफेक्ट नहीं होगा। लेकिन हम पास्ट
नेक्स्ट क्वेश्चन है, देख लीजिएगा। ठीक है, किसी वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष में कोई मूलधन स्वयं का पच्चीस बटा सोलह गुना हो जाता है। ठीक है,
उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो रहा होगा। अब बात करें इसके स्ट्रक्चर की, तो देखिए अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो मैंने आपको अभी जस्ट बताया कि अगर आपसे मतलब कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछे कि सर बताइए कि पास्ट परफेक्ट टेंस पैसिव वॉइस का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो सर हम लोग ठीक है, आप टेंशन मत लीजिए, आपको बस स्ट्रक्चर सिंपल प्रॉब्लम आप देखिएगा तो सही इंग्लिश में बता रहे हैं, ठीक है, ऐसा है इंग्लिश में बता रहे हैं, तो क्या है आपको बताइए तो सर प्रॉब्लम ये है क्या कि स्ट्रक्चर की बात करें पास्ट परफेक्ट टेंस में यूज करना है सर, पाँच दूना दो ज्यादा होना कुछ नहीं, सब्जेक्ट प्लस हैज प्लस प्लस ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा सब्जेक्ट हो जाएगा subject plus has plus V three plus object, ठीक है, स्ट्रक्चर सर ठीक है सर, जो आपको स्ट्रक्चर बताया ना आपको नहीं है ना एक्टिव वॉइस, अच्छा ये आपका जो है एक्टिव वॉइस का स्ट्रक्चर है, क्या तो पास्ट परफेक्ट टेंस का एक्टिव वॉइस का स्ट्रक्चर है, कहने का मतलब क्या, हम आपके वोकैबुलरी में पास्ट परफेक्ट टेंस का कितना ये ये हमारा एक्टिव सेंटेंस है, सब्जेक्ट प्लस हैव प्लस सब्जेक्ट plus have plus
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने कि किसी कार्य को पूरा करने में ए को बी की तुलना में दस दिन कम समय लगता है और यदि ए तथा बी दोनों मिलाकर बारह दिन में करता है तो ए अकेला कितना काम हो गया। ठीक है, तो ये इजी क्वेश्चन है, देखिएगा।
मैं जरूर आपको क्वेश्चन बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। अच्छा, हम इससे पहले आप लोग हमको बताइएगा कि मैं आपको क्लास कराया तो क्लास में होगा आपको सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट करेंगे, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट करेंगे, कितना होता है तो कीजिए। ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपका ऑब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट कर दिया ना, यहाँ ये सब्जेक्ट हो गया और ये हमारा ऑब्जेक्ट हो जाएगा। टेंस के अनुसार हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे। आपको है सर, आपको मैं लिखे नहीं टेंस के एक्टिव वॉइस में हैड बीन के साथ वर्ब का आपका आंसर होता है, हैड बीन का यूज करेंगे ना, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट प्लस हैड हो जाएगा, और क्या हो जाएगा बीन, ठीक है। सर बता दें एक और बात बताता हूँ, बाई का यूज करेंगे और क्या हो जाएगा, क्लियर हो गया। तो अगर लिखाई तो होता है बिल्कुल होता है, एकदम याद हो गया आपका ठीक है, हमको याद है, और क्लास में लोगों को पता है ना, क्लास ये बहुत बहुत धन्यवाद, आपको याद है, ठीक है। अगर बात करें इसके स्ट्रक्चर की, तो यहाँ पे स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट आपको इतना कुछ बता दूं ना कि आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्लियर है, आपको याद करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपके, आपके सामने है, क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि बराबर परिमाप वाले एक वर्ग तथा एक आयत के क्षेत्रफल को क्रमशः एगो एस से डिनोट करते हैं और एक आर से व्यक्त करते हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सही है? तो देखिए स्क्वायर जो होता है, ठीक है, वो बड़ा होता है आपका रेक्टेंगल से, याद रखिए, क्योंकि इसमें इस वर्ग होता है, इसमें एल और बी दोनों दिया होता है, तो हमेशा ये ऑप्शन सही होगा, यानी ये आपका D is the right answer. और नहीं तो इसको मैथमेटिक्स में मान कर भी देख सकते हैं, आप बना सकते हैं। ठीक है, सोलह नंबर देखते हैं नेक्स्ट क्या क्वेश्चन है कि हाल ही में सुर्खियों में रहा बोग नबील किस देश से संबंधित है? B is the right answer, यानी कि पपुआ न्यू गिनी से रिलेटेड है। क्या हुआ था तो बोग बोगनवील प्रशांत महासागर स्थित जो है पपुआ न्यू गिनी का हिस्सा था, लेकिन बात हुआ कि बोगनविल के पपुआ न्यू गिनी से अलग होने का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया है। अब बोगनविल का एक नया देश होगा, ठीक है, तो इसलिए ये जो है संबंधित है, सुर्खियों में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनहरा रेशा होता है, तो C is the right answer. Jute जो होता है सुनहरा, जिसको पटसन के नाम से भी जाना जाता है, इसके तने से पत्तियां अलग करके पानी में गढ़र बांधकर क्या सड़ने के लिए छोड़ दिया जाता है, ठीक है, और इसके बाद रेस रेशे को पौधे से अलग किया जाता है, तभी पटसन का निर्माण होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि न्यू कैसल पोर्ट जो दुनिया का सबसे बड़ा कोयला निर्यात बंदरगाह है, यह किस देश में स्थित है?
B is the right answer, Australia में स्थित है। तो देखिए ऑस्ट्रेलिया में क्या हुआ था, तो न्यू कैसल पोर्ट हंटर नदी के तट पर अवस्थित है। यह विश्व का सबसे बड़ा कोयला निर्यातक बंदरगाह है जो ऑस्ट्रेलिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देशांतर रेखाओं से संबंधित कौन सही है?
ठीक है, आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो।
D is the right answer, देशांतर के मध्य सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा पर होती है, इसमें समझाने की जरूरत नहीं होगी।
ऑलरेडी फिनिश कर मैं आपको बता सकता हूँ, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं बताना, क्योंकि मैं आप लोगों को होमवर्क इसीलिए देता हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, धूपगढ़ी चोटी किस श्रेणी की सर्वोच्च चोटी है?
बता दे रहा हूँ।
A is the right answer, Satpura. देखिए बात है कि धूपगढ़ चोटी सतपुड़ा श्रेणी की सर्वोच्च चोटी है। यह पंचमगढ़ी पचमढ़ी में स्थित है और सतपुड़ा श्रेणी का विस्तार मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र राज्य में है, याद रखिएगा। इसके उत्तर में नर्मदा नदी है और दक्षिण में ताप्ती नदी हमेशा बहती रहती है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा नदी है जो अपने मार्ग बदलने के लिए प्रख्यात है?
तब देखिए आप क्वेश्चन बनाते ठीक है,
तो B is the right answer, Kosi नदी, ठीक है ना। कोसी, कोसी नदी मार्ग बदलने में एवं भयंकर बाढ़ के लिए प्रख्यात है। इसी कारण से कोसी को बिहार का शोक भी कहा जाता है। बिहार की इस प्रमुख नदी का उद्गम नेपाल में होता है और बिहार में यह कुर्सेला के पास गंगा में मिल जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है,
ऑलरेडी
किस मृदा प्रारूप में लोहा की अतिरिक्त मात्रा होने के कारण अनुवर्चक हो जाता है?
ये है यहाँ पे, तो वहाँ पे मैं ऊपर बना देता हूँ आप लोगों को।
C is the right answer, laterite. होता क्या है कि यहाँ पे उपरोक्त विकल्प में अगर देखें तो लेटराइट मिट्टी में लोहे की मात्रा पाई जाती है और लेटराइट जो मिट्टी होती है वो लोहे की अपेक्षा अधिक मात्रा के कारण उर्वरकता नहीं रह पाता है, यहाँ पे फसल उपजाई नहीं हो पाता है ठीक ढंग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिश्रित कृषि सम्मिलित है।
हो गया, ये
D is the right answer, फसलों के साथ पशुपालन करना, यानी कि मिश्रित कृषि का तात्पर्य यह है कि कई तरह के फसलों के साथ साथ पशुपालन का कार्य भी करना, जिससे किसानों की स्थिति में सुधार हो सके।
हो गया, उसका फिनिश ऑलरेडी दूसरी फॉर्म
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे पुराना तेल भंडार कहाँ स्थित है?
और फिनिश क्या हो गया बाई।
D is the right answer, Digboi. ठीक है ना, भारत का सबसे पुराना तेल भंडार असम के डिगबोई में स्थित है। यह ब्रह्मपुत्र घाटी के का तेल भंडार है। अंकलेश्वर या को, ए, कोयली गुजरात में तथा मुंबई हाई ए, क्या होता है हाई महाराष्ट्र में स्थित है। ये सभी थोड़ा याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जोवियन ग्रह नहीं है? A is the right answer, शुक्र जो है जोवियन ग्रह नहीं है। क्यों नहीं है, थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं। तो देखिए, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून ग्रहों को बड़े आकार के कारण जोवियन ग्रह कहा जाता है। जोवियन का अर्थ होता है बृहस्पति ग्रह के समान।
यदि बृहस्पति ग्रह इतना बड़ा है तो उसी के समान होना चाहिए। जैसे बुध, शुक्र, मंगल एवं पृथ्वी को पार्थिव ग्रह कहा जाता है, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, विक्टोरिया जलपात, जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? ठीक है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि जाम्बेजी नदी के तट पर है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर मैंने बता दिया है आप सबको, जाम्बेजी, ठीक है ना। हुआ क्या कि विक्टोरिया जलप्रपात दक्षिण मध्य अफ्रीका के जाम्बिया यानी कि जिम्बाब्वे की सीमा पर जाम्बिया नदी पर स्थित है। विक्टोरिया झील की अफ्रीका महादेश में है, जो युगांडा या तंजानिया या केन्या के मध्य में स्थित है, जिससे नील नदी का उद्गम होता है। और क्या होता है कि विक्टोरिया द्वीप कनाडा में भी स्थित है, तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। सत्ताईस नंबर है कि निम्नलिखित क्रम में से सम्मिलित कीजिए और दर्शाते हुए, ठीक है ना, कि पहला है क्षोभ मंडल, ठीक है, इसको मैच करिए और आंसर आप बताइए। C is the right answer, यानी कि एक और तीन जो है सुमेलित को दर्शाता है। तो एक जो है ये देखिए क्षोभ मंडल जो है मौसमी संबंधित होता है, ठीक, और उसके बाद आयम मंडल जो है बेतार संचार के लिए महत्वपूर्ण होता है। समताप मंडल में ताप का क्रम कम होना ये गलत बात है, ठीक है। उसके बाद ये बाह्य मंडल में वायु वायुयान नहीं, समताप मंडल में वायुयान होता है, यानी कि ये उल्टा हो गया है, तो यहाँ ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक और तीन हो जाएगा। समझ में आ रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, कौन सी जनजाति उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र में चारों तरफ निवास करती है? कौन सी ऐसी जनजाति है जो उत्तरीय ध्रुवीय क्षेत्र में चारों तरफ क्या करती है कि निवास करती है? B is the right answer, Eskimo. Eskimo जनजाति उत्तरी ध्रुव क्षेत्र में चारों तरफ निवास करती है। एस्किमो अलास्का या कनाडा या ग्रीनलैंड, उत्तरी रूस में भी निवास करती है, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन का आंसर देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महा महासागरीय धाराओं को निम्न में से कौन सा प्रभावित नहीं करती है? ध्यान रखिएगा, कौन सा प्रभावित नहीं करती है। तो A is the right answer, यानी कि पृथ्वी का प्रक्रमण जो है, परिक्रमण जो है वो जो है प्रभावित नहीं करती है। कैसे? तो देखिए, महासागरीय धाराओं को पृथ्वी की घूर्णन या जल का घनत्व, वायु दाब एवं हवा तापमान में भिन्नता आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद बाष्पीकरण, वर्षा आदि ये सब प्रभावित करते हैं। होता क्या है कि पृथ्वी की परिक्रमा जो है, परिक्रमण गति धाराओं के प्रभावित नहीं करती है, लेकिन जलवायु को प्रभावित करती है। इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन करंट अफेयर से है कि अप्रैल 2020 में किस व्यक्ति को केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर बताइएगा।
D is the right answer, Sanjay Kothari, ठीक है ना। तो संजय कोठारी को केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त किया गया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संजय कोठारी को राष्ट्रपति भवन में शपथ भी दिलाई है और वह राष्ट्र, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के सचिव के तौर पे काम कर रहे थे। समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस क्वेश्चन है कि किस राष्ट्रीय उद्यान में वन्य जीवों के लिए देश की पहली क्वारंटाइन सुविधा स्थापित की गई थी? C is the right answer, Jim Corbett national park में। हुआ था क्या कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है वो वन्य जीव के लिए देश की पहली क्वारंटाइन सुविधा स्थापित की थी। Jim carbonate Corbett national park जो है उत्तराखंड में, इस बात को नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, विश्व स्वास्थ्य दिवस जो है 2020 का थीम क्या है? C is the right answer, support nurses and midwife, ठीक है ना। तो इस ये जो इसका थीम था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, हाल ही में मैटरहॉर्न पर्वत जो है उस पर भारतीय ध्वज जो है को प्रकाशित किया गया है, यह किस पर्वत की चोटी पर है? D is the right answer आपका अल्पस है, ठीक है ना। याद रखिए क्या हुआ था कि मैटरहॉर्न पर्वत जो है अल्पस पर्वत की पहाड़ी चोटी पर स्थित है और यह ध्वज उस वहाँ पे, ठीक है ना, भारतीय ध्वज को प्रकाशित किया गया था। ये मैटरहॉर्न पर्वत कहाँ है? तो स्विट्जरलैंड में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि महिला को मास्क बनाने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु जीवन शक्ति योजना किस सरकार द्वारा जारी किया गया था? तो A is the right answer, Madhya Pradesh द्वारा। यानी कि जो हुआ था क्या कि मध्य प्रदेश की सरकार ने महिलाओं के लिए घर बैठे रोजगार, कहने का मतलब वर्क फ्रॉम होम उपलब्ध कराया। शहरी क्षेत्र की कोई भी महिला जीवन शक्ति योजना के तहत पैसा कमा सकती है और मास्क बनाकर ग्यारह रुपये प्रति रुपये के हिसाब से वो बेच सकती है, सरकार को दे सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? C is the right answer, यानी कि 10 दिसंबर को मनाया जाता है। कि इंसानी अधिकारों को पहचान देने और बावजूद को अस्तित्व में लाने के लिए अधिकार के लिए जारी अपनी लड़ाई का ताकत देने के लिए हर साल 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस को मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देश के पहले ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी की स्थापना कहाँ हो जाएगी? C is the right answer, Kushinagar में। तो कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में भारत की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन करप्शन सर्वे 2019 के अकॉर्डिंग अनुसार देश में सबसे भ्रष्ट राज्य की सूची में से सबसे टॉप लेवल प्रथम स्थान पर कौन रहा है?
C is the right answer. आपका राजस्थान जो है टॉप फर्स्ट रैंक में है और बिहार जो है सेकेंड रैंक में, ये भी याद रखिएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि हज प्रक्रिया, हज प्रक्रिया को पूरी तरह डिजिटल बनाने वाला विश्व का पहला देश कौन है? A is the right answer, Bharat, ठीक है ना। तो हज प्रक्रिया को पूरी तरह डिजिटल बनाने वाला भारत विश्व का पहला देश बन गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम कि पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 किस देश में प्रस्तावित है? तो D is the right answer, 23 जो है हॉकी उस विश्व कप जो है भारत में होगा, ठीक है। ये बात कोई प्रॉब्लम, थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन भारत में किया जाएगा और महिला हॉकी विश्व कप जो है 2022 में आयोजित किया जाएगा, वो भी नीदरलैंड में किया जाएगा। ये आयोजन स्पेन और नीदरलैंड दोनों में, यानी कि स्पेन एंड नीदरलैंड में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि दिसंबर 2019 को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जल जीवन हरियाली मिशन की शुरुआत किस जिले, जिले से की है? C is the right answer, पश्चिमी चंपारण से किए हैं। तो जल जीवन हरियाली मिशन की शुरुआत पश्चिमी चंपारण से की गई है। इसके तहत चौबीस हजार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, ठीक है, ये डाटा याद रखिएगा। ड्रीम ऑफ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रीम्स ऑफ अ बिलियन पुस्तक किसने लिखी है? डी, देखिए D is the right answer, A और बी दोनों लिखे, यानी कि बोरियन, बोरिया मजूमदार और नलिन मेहता, ये दोनों जो हैं आपको देखने को मिलेंगे, ये दोनों ड्रीम ऑफ अ बिलियन लिखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मई 2020 में किस राज्य की प्रसिद्ध मूर्ति कला को जीआई टैग प्रदान किया गया है? C is the right answer, Uttar Pradesh, ठीक है ना, यानी कि किस राज्य को, तो उत्तर प्रदेश। तो इसके बारे में जान लेते हैं थोड़ा। उत्तर प्रदेश की प्रसिद्ध मूर्ति कला गोरखपुर टेराकोटा को जीआई टैग प्रदान किया गया है, जो मिट्टी का बना होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बजट 2020 से 21 के तहत केरोसिन और पेट्रोल की निर्भरता को दूर करने के लिए किस कार्यक्रम को शुरू की गया है, किया गया है? तो D is the right answer, यानी कि कुसुम योजना को की शुरुआत की गई है। तो कुसुम और देखिए केरोसिन और पेट्रोल की निर्भरता को दूर करने के लिए पीएम कुसुम योजना की शुरुआत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडेक्स से क्वेश्चन एक प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में। तो क्या है क्वेश्चन आपका, देखिएगा कि ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2020 के में भारत किस स्थान पर रहा? तो B is the right answer, चौहत्तरवां जो है नंबर पर भारत देखने को मिला था। क्या हुआ था कि डब्ल्यू ई एफ द्वारा मई 2020 में ग्लोबल एनर्जी ट्रांसमिशन ट्रांजिशन इंडेक्स जारी किया गया। इसमें भारत का चौहत्तरवां रैंक रहा, 2019 में छिहत्तरवां था, यानी कि दो स्थान घसक के ऊपर आया है, जिस इसमें प्रथम स्थान स्वीडन का, स्वीडन को मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणजी ट्रॉफी 2020 का विजेता कौन रहा? कौन रहा, इसका जवाब दीजिए। तो आपका आंसर है, देखिएगा, आपका आंसर है C is the right answer, यानी कि सौराष्ट्र ने किया था। यानी कि सौराष्ट्र यानी कि रणजी ट्रॉफी जो जीता था विजेता सौराष्ट्र था। सत्तर वर्ष में पहली बार ऐसा हुआ है। और उपविजेता अगर बात करें तो वो बंगाल। देखिए, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने मई 2020 में पहली बार अंतरिक्ष यात्री को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष, अंतरिक्ष स्टेशन भेजने का लक्ष्य रखा गया? तो C is the right answer, space X, यानी कि स्पेस जो है एक्स जो है वो रखा था, ठीक है ना। तो 46 में थोड़ा जान लेते हैं कि अमेरिका अंतरिक्ष एजेंसी के निजी कंपनी स्पेस एक्स के ड्रैगन स्पेसक्राफ्ट ने दो अंतरिक्ष यात्री को लेकर अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए 31 मई को सफलतापूर्वक उड़ान भर ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी कि आईसीएमआर द्वारा गठित राष्ट्रीय कार्यबल द्वारा कोरोना वायरस के लिए किस दवा का सिफारिश किया गया है? A is the right answer, hydrochloro, देखिएगा हाइड्रो, हाइड्रो क्लोरोक्वीन, ध्यान रखिएगा हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन ये नाम है, इस बात को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मार्च 2020 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश को राज्यसभा के लिए मनोनीत किए हैं? C is the right answer, Ranjan Gogoi. ये बहुत प्रचलित है, आपको पता भी होंगे, थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा फोर्टी सिक्सवें यानी कि छियालीसवें मुख्यमंत्री सॉरी मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई को राज्यसभा में मनोनीत किया गया है। 49 का क्वेश्चन का आंसर बताइएगा आप सब। भारत का पहला पैदल सेना संग्रहालय कहाँ खोला जाएगा? तो B is the right answer, Indore में खोला जाएगा। इंदौर के मुहे में देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री यानी कि पैदल सेना का म्यूजियम खोला जाएगा। इसमें पैदल सेना के सत्रह सौ सैंतालीस से लेकर 2000 तक के गौरवशाली इतिहास, शौर्य एवं वीर सैनिक से के बलिदान को थ्री डी प्रिंटिंग और हाथों से बने इंसान की तरह हूबहू देखने वाले स्टैचू या मुरल्स का फोटो गैलरी में सजाया जाएगा या सजाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज, आज का लास्ट है, फिर दो भाग में ये वीडियो मैं लाऊंगा, पार्ट वन और पार्ट टू करके, ये तो लंबा वीडियो हो जाएगा, ठीक है ना। हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने किस शहर को उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने की घोषणा की है?
C is the right answer, Gairsain को, यानी कि उत्तराखंड सरकार ने गैरसैंण को उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने की घोषणा की है। गैरसैंण चमोली जिले में स्थित एक तहसील है, याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए पूरा कंप्लीट ही कर देते हैं, ठीक है ना। अब थोड़ा तेजी से रहेगा क्योंकि क्वेश्चन बहुत ईजी है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, प्रकाश है, आप ही बताइए प्रकाश क्या है। तो D is the right answer, यानी कि यह एक विद्युतीय चुंबकीय तरंग है, यह एक कण प्रकृति है, यह ऊर्जा का एक रूप भी है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रिया सी प्रक्रिया होती है? इज द राइट आंसर, यानी कि किण्वन। A is the right answer, किण्वन। तो होता क्या है, ध्यान से समझिएगा। बायोगैस संयंत्र में घरेलू कचरा और जानवरों के अपशिष्ट का उपयोग होता है, जिसमें किण्वन के द्वारा ही इन अपशिष्टों को गैस का निर्माण करने में सहायता प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है तिरपन नंबर, कि एक वर्ग के ऊपर से नीचे की ओर आने पर परमाणु आकार घटता है या बढ़ता है या वही आता है या कोई पता लगाया नहीं जा सकता है, तो हमेशा बढ़ता है। यानी कि नीचे से यदि आप ऊपर जाएंगे, ठीक है ना, नीचे से नीचे की ओर, सॉरी एक मिनट, एक वर्ग जो है ऊपर से नीचे की ओर आएंगे ना, ऊपर से नीचे की ओर आएंगे तो हमेशा बढ़ेगा, ठीक है ना, नीचे से ऊपर आएंगे तो वो हमेशा घटेगा। इस बात को नोट कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, वायुमंडल में प्रकाश का विसरण का कारण क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साइंस का। तो B is the right answer, यानी कि धूलकण। विसरण का कारण क्या है? वो है धूलकण। कोई प्रॉब्लम नहीं ना, चलिए ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, किसी भी यौगिक का ऑक्सीजन संख्या होता है, बताइए ऑक्सीजन का संख्या कितना होता है, माइनस वन या माइनस टू या वन या zero. D is the right answer, यहाँ जीरो होगा। यहाँ पर ऑक्सीजन का बाहरी कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन है वो नहीं पूछता है, वो होता तो माइनस टू हो जाता, ठीक है ना, यहाँ ध्यान रखिएगा, इसका कोई भी नहीं है, ऑक्सीजन ओ होता है उसमें कुछ है ही नहीं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सर्प विषरोधी सुई किस तत्व के का एक यौगिक है? A is the right answer, यानी कि स्वर्ण यौगिक का है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब का बीमीय सूत्र क्या है? तो आपको फॉर्मूला याद होगा, दाब बराबर होता, होता है बल बटा क्षेत्रफल, बल बटा क्षेत्रफल। बल को हम लिख सकते हैं द्रव्यमान गुणे त्वरण, अब बटा क्षेत्रफल है तो क्षेत्रफल। ऐसे ही द्रव्यमान गुणे त्वरण को हम लिख सकते हैं फार्मूला के रूप में एम एल टी के पावर माइनस टू, अब बटा में क्षेत्रफल है तो एल स्क्वायर, तो इस तरीका से बन गया आपका राइट आंसर बी, यानी कि एम एल के पावर वन और टी के पावर माइनस टू, रट जाइए इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव सेल क्या है? A is the right answer, कोयला जो है जैव सेल है, ठीक है ना, कोयला का जैव सेल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, याददाश्त का संबंध मस्तिष्क के निम्न भाग से है, तो D is the right answer cerebrum, ठीक है ना। होता क्या है कि सेरिब्रम जो है ये मस्तिष्क से संबंधित और याददाश्त से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, एक जीवाश्म पक्षी का नाम बताइए जो एक पक्षी की तरह दिखता है लेकिन सरीसृप जैसी अन्य विशेषताएं उसमें मौजूद होती हैं।
तो B is the right answer. Archaeopteryx जो है ये देखने में तो भले ही ए, क्या बोलते हैं पक्षी की तरह, लेकिन सारा गुण उसमें क्या है, सर सिर्फ बड़ा होता है, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मानव शरीर, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो B is the right answer, forty two के परसेंट के करीब करीब ऑक्सीजन पाया जाता है। खैर देख लीजिएगा उसको, डाटा वो क्लियरली होगा। वो परिपथ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर मापने के, के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर को मापने के लिए क्या चीज़ का प्रयोग किया जाता है? तो वोल्ट मीटर का B is the right answer, ठीक है ना, इसको आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए, सुमेलित कीजिए और बताइए इसमें कि कौन क्या है, कैसे क्या है। तो आपका यहाँ पे C is the right answer हो जाएगा, यानी कि एक का तीसरा आप मिला सकते हैं, ठीक है, दो का पहला नहीं मिला सकते हैं और तीसरा का दूसरा मिला सकते हैं और चौथा का चौथा ही होगा। सॉरी सॉरी एक मिनट, एक मिनट, फिर से मिलाते, गलती हो गया। इलेक्ट्रॉन का जो है खोज जो है आपको एडसन ने किया है, ठीक है, और उसके बाद आप एक मिनट में गलती कुछ तो हो रहा है, अच्छा हाँ सॉरी, ये देखिए हुआ क्या है कि इलेक्ट्रॉन का जो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का जो हो जाएगा आपका जे जे थॉम्सन, सॉरी गलती हो गया, और आपका प्रोटॉन का जो हो जाएगा आपका गोल्डस्टीन हो जाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद उसका सी यानी कि न्यूट्रॉन जो होंगे, न्यूट्रॉन के आगे चैडविक हो गए, और उसके बाद पोजिट्रॉन का आपके सामने यही एडनसन। ऐसे याद रखिए ना, ईट पर नाच, ई ट पर नाच, एन ए सी, तो इस तरीका से भी याद रखिए, ई इलेक्ट्रॉन को थॉम्सन, ठीक है, प्रोटॉन का, ठीक है ना, इस तरीका से याद रखिए, प्रोटॉन का और उसके बाद न्यूट्रॉन का, इस तरीका से ईट पर नाच, ये तरीका से आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, K two C R two O seven में क्रोमियम की ऑक्सीजन की संख्या कितनी होती है? तो आपको पता होगा टोटली छः होगा, आप निकाल लीजिएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, जंतुओं तथा पादपों में मित्र अवशेष का सड़ने या गलने में क्या होता है, किस टाइप का परिवर्तन देखने को मिलता है? तो देखिए D is the right answer, यानी कि रासायनिक परिवर्तन और किण्वन परिवर्तन दोनों मेथड इसमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुवांशिक रोग नहीं है? D is the right answer, leukaemia जो है ये अनुवांशिक रोग नहीं है, ये तीनों जो है है लेकिन ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, किस अधिनियम द्वारा सांप्रदायिक आधार पर सिखों, भारतीय ईसाइयों, आंग्ल भारतीय या यूरोपियों के लिए पृथक निर्वाचन का सिद्धांत जो है विस्तृत किया गया है? C is the right answer, अधिनियम जो है उन्नीस सौ उन्नीस के तहत आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। क्या है तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा सांप्रदायिक आधार पर सिख, भारतीय ईसाई या आंग्ल भारतीय और यूरोपीय के लिए पृथक निर्वाचन का सिद्धांत को विस्तारित किया गया है, जबकि प्रथम बार पृथक निर्वाचन मंडल का प्रधान जो है भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ में किया गया था, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकार का निलंबन कौन कर सकता है, बताइए।
C is the right answer, सबको पता है, भारत का राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकलन समिति के सदस्य का कार्यकाल होता है। 69 का आंसर बताइएगा। A is the right answer, एक वर्ष होता है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल एक वर्ष होता है। इस समिति में सदस्यों की संख्या 30 है। इसमें सभी सदस्य लोकसभा के होते हैं और इसके राज्यसभा के सदस्य का कोई प्रतिनिधित्व नहीं होता। इस बात को नोट करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्या है, निम्नलिखित में से किसके अनुमोदक के से भारत की संचित निधि को पैसा निकाला जाता है? D is the right answer, Bharat की संसद में, ठीक है ना। तो भारत की सचिव निधि से पैसा निकालने के लिए भारत की संसद में अनुमोदित की आवश्यकता होती है। सचिव विधि में से कोई धनराशि संसद द्वारा विनिमय विधेयक पारित कर दिए जाने के पश्चात ही निकाला जा सकता है या व्यय किया जा सकता है, अन्यथा नहीं होगा। यह अनुच्छेद उन्नीस एक सौ चौदह के तीन में जिक्र किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्या है कि भारतीय संविधान में विधि के समक्ष समान क्षमता किस देश के संविधान से लिया गया? बहुत इजी क्वेश्चन है। D is the right answer, England के संविधान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस भाग में उल्लेख किया गया है? तो आपका D is the right answer, बीस में आपका उल्लेख किया गया है, ठीक है ना। संविधान संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख बीस में के में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मिलान कीजिए इसको, देखिए, समझिए और पॉज कीजिए वीडियो को और मिलान कीजिए। तो आपका B is the right answer हो जाएगा, ठीक है ना, यानी कि ए का आपका दो नंबर हो जाएगा, ठीक, और दो का एक हो जाएगा, और तीन का चार हो जाएगा और चार का तीन हो जाएगा। यानी कि भाषा का उल्लेख आपको अष्टमी अनुसूची में तो जानते ही हैं, ठीक है। दल बदल का निरोधी दसवीं में है, दस से दल बदल, दस से दसवीं, इस तरीका से याद कर लीजिएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम जो है आपको ग्यारहवीं सूची में देखने को मिलेगा। अब भूमि सुधार जो है वो नौवीं अनुसूची के तहत रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्या है समझिएगा, थोड़ा बड़ा कर देते हैं। 1833 के चार्टर अधिनियम के अंतर्गत प्रथम विधि आयोग का गठन किसके द्वारा अक्षता में, अध्यक्षता में किया गया है? तो आपका B is the right answer, Lord Macaulay के समक्ष किया गया है। 1833 के चार्टर अधिनियम के अंतर्गत भारतीय कानून का वर्गीकरण किया गया है और इस कार्य का, इस कार्य के विधि उपयोग का गठन किया गया है एवं लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया है। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में नियुक्त होने वाले प्रथम विधि सदस्य के रूप में नियुक्त हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, संविधान का प्रस्तावना दीर्घकालीन सपनों, सपनों का विचार है, निम्न में से यह कथन किसका है?
B is the right answer, Alladi Krishnaswami Ayyar, ठीक है ना। ये क्या कहते हैं, इन्हीं का कथन देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने सेवेंटी सिक्स नंबर है, क्या है कि संवैधानिक उपचारों के अधिकार को किसके संविधान की आत्मा कहा है? C is the right answer, Bhimrao Ambedkar ने, ठीक है ना। संवैधानिक उपचारों के अधिकार का डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान का आत्मा कहा है। संवैधानिक उपचारों का वर्णन अनुच्छेद बत्तीस में किया गया है। कितनी बार बिहार में स्वतंत्रता का उपरांत राष्ट्रपति का शासन लगा, लगाया गया है? तो आठ बार, लगभग बिहार में कुल आठ बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया है। पहली बार उन्नीस सौ अड़सठ में तथा अंतिम बार दो हज़ार पाँच में लगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत पर हुर्नों का प्रथम हमला किस शासन के समय हुआ था? C is the right answer, Skandagupta के शासनकाल में हुआ था। हुर्नों का भारत पर प्रथम हमला जो है स्कंदगुप्त के शासनकाल में हुआ और इन्होंने भारत की रक्षा जो है हुर्नों से की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, महाद्वीप विस्थापन सिद्धांत के अनुसार भारत का विस्तार किस ओर हुआ है? इज द राइट आंसर, उत्तर की ओर हुआ है, ठीक है। तो वेगनर की महाद्वीप विस्थापन सिद्धांत के अनुसार भारत में विस्तार उत्तर की ओर ज्यादा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐहोल अभिलेख किस शासन से संबंधित है? तो C is the right answer आप पुलकेशिन द्वितीय के समक्ष आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। ऐहोल अभिलेख पुलकेश द्वितीय के संबंधित है। इस अभिलेख में हर्षवर्धन और पुलकेश द्वितीय के बीच युद्ध का भी पता चलता है। इस अभिलेख में रचयिता जो है कवि कृति है, इस बात को ध्यान रखिएगा। सत्यमेव उपनिषद से लिया गया है। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से, तो जानते ही होंगे। मुंड राइट आंसर आपका डी होगा, मुंड को उपनिषद से आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, महा, महावस्तु महात्मा महात्मा बुद्ध का जीवन वृत्त है जिसका किस शाखा से संबंधित है, बताइएगा। A is the right answer, Mahayana से संबंधित है, ठीक है। अकबर द्वारा बनाए गए उपासना, ध्यान से समझिएगा, अकबर द्वारा बनाए गए उपासना भवन का क्या नाम है? C is the right answer, Ibadat Khan, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखिएगा। इबादत खान अकबर द्वारा बनाए गए उपासना स्थल के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, सुप्रसिद्ध संगीतकार तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? C is the right answer, Akbar के शासनकाल में थे। यदि ब्याज का भुगतान राजकोषीय घाटे से घटाया जाता है तो शेष राशि कितना के बराबर होता है? प्राथमिक घाटा। C is the right answer. यदि ब्याज की भुगतान राजकोषीय घाटा से घटाया जाना तो इसका जो प्राथमिक घाटे के बराबर इसका देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, सेवा पर कर लगाने की सिफारिश सर्वप्रथम किस समिति ने की थी?
D is the right answer, Chelliah समिति ने की थी, ठीक है ना। सेवाओं पर कर लगाने की सिफारिश सर्वप्रथम चेलिया समिति ने की थी। भारत में सर्वप्रथम वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे से पंचानवे के तहत तीन सेवाओं जैसे टेलीफोन, बीमा और शेयर बाजार पर टैक्स लगाया गया था सबसे पहले, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सी क्रांति प्याज, औषधि या झींगा उत्पादन में से संबंधित है? C is the right answer, गुलाबी क्रांति जो है प्याज या औषधि या झींगा उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से किन दो संस्थाओं ने को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है? C is the right answer आपका I am F और विश्व बैंक को क्या दो संस्था ऐसे है जो कि ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक की राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो B is the right answer 49 में, 1949 में किया गया था, ठीक है ना। तो भारतीय रिजर्व बैंक का 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रीयकरण किया गया। आरबीआई की स्थापना जो है लगभग 1 अप्रैल 1935 को हुआ था, इस बात को भी आप नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से समझिएगा। 90 नंबर आपके सामने है, यदि राजस्व घाटे से उन अनुदानों का या, या व्ययों के निकाल दिया जाए तो प्रभाव में पूंजी सृजन से संबंधित है जो कथन, कौन सा कथन घाटा प्रदिष्ट होता है यानी कि प्राप्त होता है? तो C is the right answer, यानी कि प्रभावी राजस्व घाटा जो होता है, राजस्व घाटा जो होता है यही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है, बताइएगा। D is the right answer, Bhutan जो है फुटबॉल से संबंधित नहीं है, ऐसे स्पेन जो है बुल फाइटिंग के लिए, अमेरिका जो है बेसबॉल के लिए, कनाडा जो है आइस, आइस हॉकी के लिए, लेकिन भूटान जो है सम्मिलित इसमें नहीं है। भारत में आय कर है, B is the right answer, प्रत्यक्ष और प्रगतिशील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय आय में कृषि की का योगदान है, ये योगदान गिर रहा है दिन पर दिन, ठीक है ना, ये बात ही नहीं करते हैं, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी किस राज्य की प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो D is the right answer, Andhra Pradesh. Kuchipudi जो है आंध्र प्रदेश की नृत्य है। हरमत, हरमनप्रीत कौर संबंधित है, किस खेल से संबंधित है? A is the right answer, cricket से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार वन क्षेत्र में वृद्धि करने वाले शीर्ष राज्य कौन है? D is the right answer, Karnataka, Andhra Pradesh और केरल। ये तीनों जो है 2019 के ए, क्या स्थिति रिपोर्ट, वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार जो है ना वन क्षेत्र मध्य प्रदेश में है तथा सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत अगर मिजोरम राज्य में है, जबकि वन क्षेत्र में ना वृद्धि करने वाला राज्य जो है कर्नाटक और आंध्र प्रदेश है और केरल को भी शामिल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अंतर्राष्ट्रीय पुरुष हॉकी मैच जो है अंपायरिंग करने वाला विश्व का पहली महिला कौन बन गई है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना, इसको ध्यान रखिएगा।
तो C is the right answer, Elsa Newman, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि बजट 2020-21 के किस में क्या हुआ था, किसानों के जल्दी खराब हो जाने, जल्दी खराब हो जाने वाले सामानों को बचाने के लिए किस परिवहन की शुरुआत की गई है? तो D is the right answer, किसान रेल, ठीक है ना। किसान की जल्दी खराब होने वाली फसलों के बचाव के लिए किसान रेल नामक तेज परिवहन की शुरुआत किया गया था, ठीक है ना। आज का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, नागरिकता संशोधन विधेयक कितने समुदायों को नागरिकता देता है? C is the right answer, छह समुदायों को नागरिकता देता है, यानी कि नागरिकता संशोधन विधेयक पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए छह समुदाय जैसे हिंदू, बौद्ध, सिख, जैन और पारसी और ईसाई नागरिकता देता है। आज का लास्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित युद्धाभ्यारण अब, अब, अभ्या, युद्धाभ्यास में कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए ये सुमेलित नहीं है। आपका मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका ये सुमेलित है। इंद्र जो है भारत और रूस के बीच ये भी सुमेलित है। जीमैक्स यानी कि G I J I M E X Bharat और जापान के ये भी, लेकिन एम जे एन एक्स ये तो है ही नहीं, ये यहाँ पर सम्मिलित है ही नहीं। तो आज का क्वेश्चन यहीं समाप्त हुआ। यदि आपको अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में लिखिए और बिल सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है ना। फिर मिलेंगे next वीडियो test series second, तो आएंगे कल लेकर। बाय एंड टेक केयर, जय हिंद।